सची सरकार के तरफ से मदद की गई आप लोगों को कुछ नहीं की तरफ से मदद की गई व्हें अनाज दिया गिया है जगा अनाज सनालय क Frajer लगा 56 दिन से 5-6 दिन से तो तो तुम लोग सौचाले करने कहा जाते हो जाते हो आपके साथ नादिश मैताब आपको बता दे कि बिहार में लगतार कोरोना के केसिस बढ़ते ही जा रहे हैं आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि यहां पर भिहार का सबसे बड़ा सपोर्ट कॉम्पलिक्स है वही आपको अगर हम दूसरे तरफ की तस्वीर देखायें तो कुछ और बया करती है हमारे पीछे इस sports complex के पीछे एक बहुत बड़ी बस्ती यहां पर बसी हुई है जिस तरह से पिछले lockdown में सरकार ने मदद की थी गरीबों की कहा था कि गरीबों को अनाज दिया जाएगा उनके account में पैसे दिये जाएंगे वो पूरे हुए थे लेकिन क्या अब इस lockdown में सरकार गरीबों की मदद कर रही है हम चलेंगे और लोगों से जानेंगे कि क्या कुछ सरकार के तरफ से सहायता की जा रही है सरकार के तरफ से मदद की गई है आप लोगों को कुछ नहीं की गई है और आनाज दिया गिया है सब लेकिन फिर भी सबांदर के तरफ से सब्सक्राइब लेकिन पर भी सरकार के तरफ से कुछ नहीं एफ यहां के जो वाट कॉंसलर है या विधायक है उनके तरफ से बाबाद सरकार के तरफ से कोई मदद नहीं है. सरकार से क्या खायेगा, दिरी बाद मी काम ज شकाम लोगर दनाम बना सब ब hypothesis कर दियमे लिए मजलेवर मजदूरू के विए कोई संदूर का खाया तर याáfic है बावच बास सरकार के तरफ से मिलाग है य्उशले संदूर के तरफ से कोई मदद कोई मदद ए कि अगरीब लोग सरकार को चुन कर लाते हैं तो अपनी बात तो रखेंगे ना क्या आपील करते हैं अप सरकार हैं कोई बेलुने नहाए गड़ी बादमी को देखिए जोपरी में है लोग काम रोजगार सब ठाप परल है वाले बच्चे परल है यहां पर अब गड़ियों गड़ाने चाल अध्याद कर से जए यह बताईए कि बस्ती का क्या हाल है देखें चाचा आई यह बताईए बस्ती का क जोपरी आई यहां जोपरी तो पूतो के नाम से चुर्टे यह रासन मिल जाता है रासन तो मिल जाता है वाड कॉंसिलर मदद करती है नहीं को मदद ना रासन का ढ़ा करके गवह एक आप लेन वेकले तो आप लोग जाते नहीं पर चैनल को बोले की मदद क्यों कि अदिसकुमार तो कहते हैं कि गरीबी अटेस्ट चाधने के सते हैं यह लगता है लगता है कि अदेखें करता तुई नहीं है यह नहीं है बच्चों के भवीश्य क्यों बरबाद कर रहे हैं बच्चाग तो अभी सब बारी कहां परहे रहे हैं अभी सब बच्चों जेते इसकोल बगन में स्कूल है सब बच्चाग जाए है बसरते अभी बंद है तो कहां जाए पुलीस आएगा गौरे में रहो मारेंगे पीटेंगे अपना गहर्म परल है शिपसी जाता ना है यहां दोपता है कि गहरे में रहो भुक्याल फ्यासल गहर्म परल नहीं लो चाची सरकार के तरफ से मदद की जा रही है कोई मदद नहीं की जा रही है कुछ नहीं की जा रही है कुछ नहीं की जा रही है कुछ नहीं की तरफ से कोई मदद नहीं है तो आप लोग बोलने नहीं जाती है वाड कॉंसिलर को मिलिया ने रहा है तो क्या बोलने जाएं तो किस तरह से आप लोग का घर चलता है किस तरह चल रहा है बैठाल रहते हैं कैसे चलेगा ठाना पीना अईसी बालवचा रहता है ता कुछ हुआइए रहा है काम धना सवेरी स बंद रहता हैसाब की कई से क्या है oughing बश्ति का क्या हालिं बश्ती में सोचाले वगयरा पानी के विवस्ता कैसी है भी यह रोट पर जाती है मतलब सोचाले करने के लिए हों सुचाले का बलते हैं डाता है बहनां ही तो सरकार सचाले तो है तो लोगों का यह कहना है कि बस्ती की जो सोचाले है उसमें ताला लगा वह लोगों को सोचाले करने के लिए रोड पे जाना पड़ा से नितिश कुमार के जो साथ निश्चे आये थे हम बता दें कि जो साथ निश्चे थे उसमें घर में सोचाले बस्ती में सोचाले और घर मे पानी की विवस्ता की बात की गई थी लेकिन वो सब भी यहां फेल होती नदर आ रही है आपको देखाएंगे कि बस्ती में किस तरह से यहां लोग रह रहे हैं आप इस तरफ देख सकते हैं कि यह जो जोपडियां है तूटी पूटी जो जोपडियां है इसके अंदर ही लोग अपनी जिंदगी गुजारने के लिए मजबूर है और साथी साथ आप देख सकते हैं कि यह कुछ हाल है यह कुछ हाल है और आप वह सोचाले देख रहे हैं वह सोचाले लोगों ने खुद अपने लिए बनाया है ताकि वह शौच कर सकें और आप गंदगी देख सकते हैं कि क्या हाल है यहाँ पर किस तरह से यहाँ पर गंदगी मौझूद है पाबू इस वचाले है यहीं सोच करने जाते हो यह तुम लोग खुद बनाए हो इस सरकारी है सरकारी नहीं है अबना इस सरकारी है यहाँ पापा मिल के बनाए है अच्छ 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 इन्हे अवा धारे यह तुम सब को मनमानी पैसा लेता है जा पैसाले एकर करके जा अब हाए अब हगा देता है तपना अपना बनाए लिए छाल पानी तो अपना पैसा कर है वह सजोर के हम पानी के वास्ता यह सब आप लोग खुछ से बने अपना सबने लिए सरकार के तरफ से कोई पानी के विवस्था नहीं है जो गंदगी एतना पटना नगर निंगम साफ करने नहीं आती है अब गंदगी तो राइट का वू अपने बीगे चेम सब भरे चे कच्रास राइट का नगर निंगम लाके और इधरी भर देता बस्ती में ताप लोग कभी कुछ बोलते नहीं है में को राज आप शुनाइट करें दू है और बहुत दूर सरकार तरह से कुछ नहीं मिलता है को मदद नहीं है को मदद नहीं है और उसे जे भूख ज हकाँ sleeps 2 डूर ज honeymoon सरकार भी भागा रहा है जहां सह कहां जाएंगे जहां कहां कर श्यासन के तरफ यह बस्ती उजाडने कर भी काम कि अच्छा नहीं तो किस तरह से आप लोग का जीवन गुजर रहे हैं किस तरह से आप पहुंच रूपई या खाते हैं ते दूर रूपईया में बाल बचा किलाते हैं कम रजगार करके वो लुड़ान के बंद हैं कौन करने के लिए कहां जाती है तो तो काफी जादा परिशानी है यहाँ पर लोगों के बीच लोगों के बस्ती में की कमी है पानीकी वेवस्था जो है वो जो सौचाले है वो लोगों ने खुद अपने पैसों से बनाई है ताकि उन्हें रोड पर जाके सौच ना करना पड़े जो सरकारी सौचाले है यहाँ पे सुलब सौचाले है वो उसमें ताला लगाव है उसकी तस्वीर भी हम आपको देखाएंगे तो बने रहें तो आप देख सकते हैं कि यही वो सरकारी सौचाले है जो कंकडबाग अंचल का है जो पटना नगर निगम के तहत बना है लेकिन लोग इसका लाब उठाते नजर नहीं आ रहे हैं लोगों का कहना है कि यह सरकारी सौचाले जो है उसमें ताला बहुत दिनों से लगाव है रैड पांच रुप्या है वार सौचाले का कि हफते में एक दिन खूलता है ऊपर से लोगों से पैसे बिले जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि इसमें ताला अभी भी मौजूद है हमारे सामने आप देख सकते हैं तो यह कुछाल है यहां की बस्ती का लोगों का कहना है कि सरकार के तरफ से कोई मदद नहीं की गई है ना ही कोई विधायक और ना कोई वार्ड कांसिलर इनकी मदद करता कोई नज़र नहीं आया है आपको बस्ती का हाल दिखा है तो बस्ती के अंदर जो सोचाले है सरकारी सोचाले है उसमें भी ताला लगा हुआ है हफते में एक बार खुलता है लेकिन लोगों से पैसे लिये जाते हैं और आपको बताते चले कि पानी की व्यवस्था भी यहां बस से बत्तर है नितीश कुमार के जो साथ निश्चे हैं वो यहां फेल होते नजर आ रहे हैं जो सरकार बड़े बड़े वादे करती है वो यहां इस बस्ती में आकर इस बस्ती की हकीकत जानकर वो वादे फेल होते नजर आ रहे हैं इसी तरह की खबरे देखने के लिए सुस्क्राइब करें आजादी मैं हूँ आपके साथ नाजिश महताब धन्यवाद